अक्षे कुमार करियर की स्टार्टिंग से ही अपनी परसनल लाइफ को लेकर काफी चर्चा में बने रहे हैं उनका नाम बॉलिवुड की कई हसीनाओं के साथ जुड़ भी चुका है अक्षे को रवीना टंडन और शिल्पा शेटी से बेवफा होने का टाग तक मिल चुका है साथ ही साथ दोनों आक्ट्रिस ने सालों तक अक्षे से बात तक ने गीत और इसी भी सोचल मीडिया पर एक पुराना किस्सा वरल हो रहा है जिसमें अक्षे की मा को लेकर एक दावा किया जा रहा है कि वो ट्विंकल के बज़ाए किसी दूसरी अक्ट्रिस को अपने घर की बहू बनाना चाहती थी और इस रिपोर्ट के मताबिक अक्षे कुमार की लेट मदर अरुन भातिया शिल्पा शेटी को बहुत पसंद करती थी अक्षे की मा को शिल्पा शेटी के नेचर बिहेवियर से इंप्रेस हो गई थी और उनके शांत स्वभाव को देखकर अक्षे की मम्मी को लगता था कि शिल्पा कामली के लिए एक प्यारी बहु बनेंगी लेकिन ऐसा हो ना सका दरसल जब अक्षे और शिल्पा के रिष्टे की प्यार की शुरुआत हुई तब अक्षे इस रिष्टे को और आगे लेकर जाना चाते थे मगर अक्षे ने फिर कुछ बड़ी मिस्टेक कर डाली जिस वज़े से उनकी मा का ये सपना अधूरा रह गया जी हां, according to media reports कहा गया है कि अक्षे कुमार शिल्पा शिटी से शादी करके कैनडा जाना चाते थे आक्षे ने खुद कहा था कि 13-14 फ्लॉप फिल्मों के बाद उने लगा था कि उनका बॉलिवुद से एंड हो गया है कैनडा में एक दोस्त के साथ वो एक कारगो बिजनेस सेट अप करना चाते थे लेकिन शिल्पा शिटी अभी शादी करने के लिए तयार नहीं थी क्योंकि वो अपने करियर में सेटल होना चाती थी पल इसके अलावा शिल्पा अपने फामली को चोड़ कर किसी विदेशी देश में जाने के बाद को लेकर कन्फ्यूस्ड भी थी और ऐसे में इस डिसीजन तक पहुंचने से पहले ही जब शिल्पा शिटी ने सुना कि अक्षे कुमार ट्विंकल खना को डेट कर रहे हैं और वो एक साथ हॉलिडे इंजॉय कर रहे हैं अक्षे को अपने घर का हिसा मानते थे और इसके बाद से शृतपा शेटी और अक्षे कुमार के रिष्टे का और अच्छा नहीं रहा लेकिन अब दोनों के बीच चीज़ पहले से काफी भेतर हैं और लुए कवे आपके आपया वी समय आपनेची कमें सेक्शन पर जरू पता हैं और वर सुटेस अबदेश दो फालो आपचे